तो टाइम आ चुका है best smartphone of the year बताने का उससे पहले मैं बता दूं भाई मैंने लास्ट साल मलब कोई भी smartphone unbox नहीं कर रहता लेकिन 2019 के अंदर मैंने काफी सारे smartphone unbox करें all thanks to you guys आपने काफी सार प्याद गया और I hope कि 2020 में से जाद मिलने वाला है तो वीडियो ची लेगे तो लाइक कर देना और जितने मी स्मार्टफोन से वह आपने खुद चुने और यहां पर मैंने तीन काटेग्री में फोन रखे है बेस्ट फ्लेक्शिप ऑफ दी एयर बेस्ट फ्लेक्शिप किलर ऑफ दी एयर बैस्ट स्मार्टफोन अंडर तॉटी थाउज़न रुपीस तो चलिए श्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो को विडियो को वेश्ट करने थाउजन रूपीसोट देश्ट वीडियो पर दो स्मार्टवोच का गीवावेश चल ला है तो मिस्समत करना पहुँच के लिए सबसे पहले company wise smartphone रखे उसमें से फिर जो आपने पिक कर रहा था उन्हें रखा और finally मुझे 20,000 उपे में best smartphone देखने के लिए मिला तो यहां पर मैं agree करता हूं आपकी बात से लेकिन यहां पर एक चीज़ से बनता है मिलता है जो भी है वीडियो लाइक कर देना अपने लिए तो यहां पर आप बात करते हैं सैंसिंग की तरफ से तो सैंसिंग की तरफ से मैंने रखे चार स्मार्टफोन मिलता है और 15 को को छे इक लिए पर्सेंट चुना उसफLou ने फार्फनी की तरफ से मिल चुक यहां पर रियल्मी की तरफ से मिल Springs पर चार डिए में यमीफ चुन यहां पर को चुना चुनने वाली चीज और Redmi Note 8 Pro, Mi A3, K20 and Note 7 Pro और यहां पर आप में से 72% लोगों ने Note 8 Pro को चुना और मेरे हिसाब से भाई K20 होना चाहिए था बाइदे में यहां पर K20 को 22% वोट मिली and Mi A3 को 3% वोट मिली and Note 7 Pro को 3% वोट मिली तो यहां पर मैं आपकी बात से अगरी नहीं करता बट भाई आपने चुना है तो उसे ही मैंने पुट करा तो यहां पर अब हमारे पास आचुके हैं 4 स्मार्टफोन और मैंने इनकी वोट करी और यहां पर विनर निकल कर आया Realme X2 यहां पर आप में से 64% लोगों ने Realme X2 को चुना A50s को चुना 8% लोगों ने यहां पर मैं आपकी बात से अग्री नहीं करते हैं आपर मैंने 4 स्मार्टफोन रखे थे S10e, OnePlus 70 Pro, Realme X2 Pro and Redmi K20 Pro और आपने 7% दिये सिर्फ वोट S10e को और यहां पर नेक्स स्मार्टफोन मैंने रखा था OnePlus 70 Pro जिसको आपने दिये सिर्फ 15% वोट और Redmi K20 Pro को दिये 15% वोट तो भाई Realme X2 Pro एक अच्छा स्मार्टफोन है लेकिन अगर आप प्राइस देख रहे हैं सिर्फ जबी वनना मेरे हिसाब से इस साल का बैस्ट फ्लेक्शिप किलर OnePlus 70 Pro रहेगा बिकॉस आफ यूआई बिकॉस आफ कैमरा और यहां तक कि भाई उसकी डिस्प्ले काफी तगडिया मलब कर डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है और Realme X2 का यूआ इतना अच्छा नहीं है तूबी ओने यह फोन यूज करा हुआ है बाकि smartphone अच्छा है लेकि not as OnePlus 70 Pro और OnePlus 70 Pro अगर आप खरीद कर बेखते हैं तो असानी से भिग जाएगा Realme X2 Pro असानी से नहीं भिगएगा और यह मैं अपने experience से बोल ला हूँ क्योंकि मैंने smartphone buy करा था उसे बेकने में मुझे करीब करीब एक हफते के अंदर 5000 रुपे का नुकसान हुआ तो आप अंदाज लगाई सकते हैं तो मेरे साब से यहां पर जो आवोड मिलन चाहिए था वह OnePlus 70 Pro को मिलना चाहिए था अगर आपने चुना है तो Realme X2 Pro इस साल का best flagship killer रहेगा तो अगर आप agree करते हैं इस बास से तो comment section में जरूर बताना तो final category की तरफ चलते हैं तो यहां पर बात करेंगे best flagship of 2019 और यहां पर मैंने चार smartphone आपके लिए पॉल में रखे थे डिस्पले में बैजल काफी कम देखने के लिए मिलते हैं एक perfect camera setup है और मेरे साथ से आइफोन से अच्छा camera देखने के लिए मिलता है आपको बैक पर जो इसका डिजाइन है वह ज्यादा attractive है तो आप मुझे comment section में बताइए कि आप इस बात से agree करते हैं नहीं करते हैं आपकी तरफ से जो एवोट दिया गया है best flagship of 2019 iPhone 11 pro को दिया गया है तो अगर आपको वीडियो चीज़ लेगे तो लाइक कर देना आपको यह जड़ बताइए जड़ प्सक्राइए जाए वाई